Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डाइक्लोफेनाक के बारे में। यदि हम बात करें कि डाइक्लोफेनाक क्या होता है, तो ये एक जो होती है non steroidal anti inflammatory drug, मतलब एनसेड की कैटेगरी में आती है। इसके अंदर तीन प्रॉपर्टी होती हैं, एनाल्जेसिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीपायरेटिक। तीनों प्रॉपर्टीज इसके अंदर होती हैं। यदि हम बात करें कि डाइक्लोफेनाक कब खाएं, कौन सी बीमारियों में खाएं, कौन कौन सी कंडीशन में खानी चाहिए, इसकी क्या इंडिकेशंस होती हैं, तो सबसे पहला होता है यदि आपके जोड़ों में दर्द है, सूजन है, या फिर आपको बैक पेन है, उसमें सूजन या दर्द वगैरह कहीं हो रहा है, या फिर आपको गठिया वगैरह की प्रॉब्लम है, आर्थराइटिस है, रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा यदि मांसपेशियों में किसी तरीके का दर्द है, ऐंठन है, उसमें कर सकते हैं, चोट वगैरह है उस कंडीशन में कर सकते हैं, या फिर महिलाओं में जो पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा दर्द होता है उसमें कर सकते हैं। उसके अलावा सर में दर्द होता है, आँख में दर्द है, दांत में दर्द है किसी प्रकार का, तब आप इसको कर सकते हैं। उसके अलावा इसका जो इस्तेमाल होता है बुखार के लिए भी किया जाता है। यदि हम बात करें डाइक्लोफेनाक टैबलेट कितने दिन तक खानी है, तो ये डिपेंड करता है कि आपको दर्द की कंडीशन कैसी है, आपको कहाँ प्रॉब्लम है, आपको फीवर कितना है, उस पर डिपेंड करता है। उसी हिसाब के आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड करेंगे, तो आप प्लीज़ डॉक्टर की इंस्ट्रक्शन फॉलो करें। यदि हम बात करें डाइक्लोफेनाक कैसे लिया जाता है, तो डाइक्लोफेनाक जो होता है इसके टैबलेट भी आते हैं, इंजेक्शन भी आते हैं। तो यदि डाइक्लोफेनाक आप टैबलेट्स वगैरह या कैप्सूल वगैरह ले रहे हैं तो उसको चबाएं नहीं, तोड़े नहीं, पूरा खाएं। उसके बाद डाइक्लोफेनाक यदि आप ले रहे हैं उसके बाद कम से कम 10 मिनट तक लेटे नहीं, हो सकता है कि इससे आपको पेट वगैरह ख़राब हो सकता है। उसके अलावा यदि आपको प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से आप कंसल्ट कर सकते हैं। यदि हम बात करें डाइक्लोफेनाक टैबलेट पानी के साथ खाएं या दूध के साथ खाएं, तो इसे आप दूध या पानी दोनों के साथ खा सकते हैं। और यदि बात करें डाइक्लोफेनाक टैबलेट के नुकसान क्या हो सकते हैं, तो इसमें बहुत कम नुकसान होते हैं। हो सकता है कुछ लोगों को उल्टी, पेट में दर्द, पेट में अल्सर, उबकाई आना, खट्टी डकार, दस्त, सीने में जलन या भूख में कमी वगैरह हो सकती है। यदि हम बात करें डाइक्लोफेनाक का उपयोग कब नहीं करना चाहिए, तो प्रेगनेंसी के केसेस में आपको इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। यदि हम बात करें डाइक्लोफेनाक प्राइस की, तो डाइक्लोफेनाक का जो प्राइस होता है डिपेंड करता है कि कौन सी कंपनी का आप ब्रांड ले रहे हैं। तो इसके जो प्राइस होते हैं लगभग दो रुपये से लेकर दस रुपये टैबलेट भी हो सकता है। यदि हम इसके कॉमन ब्रांड नेम की बात करें तो डाइक्लोफेनाक के जो कॉमन ब्रांड नेम होते हैं वोवेरान है, डाइक्लोमैक्स है, डाई दोस्तों उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this thank you very much for watching healths rainbow.